पिछले टर्न पर हम लोग पढ़ रहे थे वैद्युत फ्लक्स तथा गॉस के प्रमेय, और इसमें हम गॉस के प्रमेय के अनुप्रयोग के संदर्भ में आप लोगों से चर्चा कर रहे थे। और चर्चा के दरमियान हमने बताया था कि अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए कैसे व्यंजक प्राप्त किया जाता है। आप लोगों ने देखा था इसमें कैसे हम गासियन पृष्ठ का प्रयोग कर रहे थे और गासियन पृष्ठ का प्रयोग करते हुए वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त करने की कोशिश हम लोग कर रहे थे। और इस तरीके से हम लोगों ने एक दो फार्मूलों को डेराइव्ड किया था और उसी के आगे आज हम लोग चर्चा करेंगे। विद्यार्थियों, आप लोगों ने पढ़ा रहा होगा इसको और रिवाइज भी किया होगा। चलिए आज हम लोग आगे की बात इसमें समझने की कोशिश करेंगे। विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने चल रहे हैं अनंत विस्तार की समतल आवेशित चादर, अचालक चादर के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या पढ़ने चल रहे हैं? अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक चादर के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। आप लोग हेडिंग बनाइए। चैप्टर का नाम है, आप लोग देख रहे हैं, वैद्युत फ्लक्स तथा गॉस की प्रमेय, और इसी में हम लोग किसकी बात करने चल रहे हैं? अनंत विस्तार की समतल आवेशित चादर के बारे में। तो देख लेते हैं, अनंत लंबाई की लंबाई क्या है इसकी? अनंत है, या अनंत विस्तार कह सकते हैं, चाहे अनंत लंबाई दोनों एक ही बात है, ठीक है। अनंत विस्तार की, ठीक, अनंत विस्तार की समतल आवेशित, समतल आवेशित अचालक तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये आपकी हेडिंग रहेगी, ठीक है। यही टॉपिक आज हम पढ़ने चल रहे हैं। चैप्टर का नाम लिखिएगा वैद्युत फ्लक्स तथा गास के प्रमेय, और टॉपिक का नाम लिखिएगा अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। और आप लोग कॉपी पर ये चित्र भी बना लीजिएगा, ठीक है। और इसी के संदर्भ में आज हम लोग चर्चा करने चल रहे हैं। विद्यार्थियों, इसमें चर्चा करने से पहले आपको बता दें कि कुछ बातें आपको जानना आवश्यक होता है, जैसे गासियन पृष्ठ क्या है, ठीक है, क्षेत्रफल क्या है, आवेश क्या है, ये सारी चीज़ें जो छोटी-छोटी हैं ये आपको पता होनी चाहिए। तो हम लोग थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं मान क्या लेते हैं कि अनंत लंब, अनंत विस्तार की एक समतल आवेशित चादर है, ठीक है, और इसी चादर के निकट हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अगर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है तो आप थोड़ा सा अपना ध्यान ये लगाइए कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे ज्ञात करनी है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तब ज्ञात होगी जब हम लोग क्या किए होंगे, इसमें आवेश दिए होंगे। आवेश नहीं रहेगा तो वैद्युत क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र कभी ज्ञात होगा ही नहीं, क्योंकि आवेश नहीं रहेगा तो वैद्युत क्षेत्र नहीं रहेगा, और वैद्युत क्षेत्र नहीं रहेगा तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने की कोई बात ही नहीं आएगी यहाँ पर। इसलिए याद रखिएगा, हम लोग यहाँ पर आवेश देंगे। मान ले रहे हैं कि कोई आवेश है क्यू, क्या है आवेश है क्यू, और यहाँ पर क्या है कि पृष्ठ है कोई, क्या है कोई एक पृष्ठ है, और इस पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना है, डी ए है। कितना है क्षेत्रफल को आप चाहें तो ए मान लें, जो समान रूप से क्या है वितरित है, ठीक है। और पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर विद्यमान आवेश को पृष्ठ आवेश घनत्व या फिर आवेश का पृष्ठ घनत्व कहते हैं। यानी कि जैसे कोई पृष्ठ है, पृष्ठ को हम लोग क्या मान लेते हैं कि ए है, क्या है पृष्ठ, क्या है ए है, और इसमें दिया गया आवेश कितना है, क्यू है। बात समझ में आ रही कि नहीं? क्षेत्रफल ए है और दिया गया आवेश कितना है, क्यू है। लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात करेंगे इसमें जो है पृष्ठ घनत्व की। जब पृष्ठ घनत्व की बात करते हैं विद्यार्थियों तो एक फार्मूला आता है यहाँ पर, पृष्ठ घनत्व बराबर क्यू बाई ए। इसका क्या मतलब होता है? पृष्ठ घनत्व को हम लोग दिखाएंगे सिग्मा से, सिग्मा बराबर क्यू अपान ए आ जाएगा। और इसी चीज़ की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी भी आगे, तो हम एक बार और आपको समझाने की कोशिश करते हैं और आप लोग अच्छे ढंग से समझिए इसे। हम क्या आपको बताना चाहते हैं, हम आपको बताना चाहते हैं पृष्ठ घनत्व के बारे में। यानी कोई एक पृष्ठ है, पृष्ठ का क्षेत्रफल ए है, दिया गया आवेश कितना है क्यू है, लेकिन अगर बात करें प्रति एकांक क्षेत्रफल की तो यहाँ एक लिखिए और क्यू कहाँ आ जाएगा, क्यू के नीचे ए आ जाएगा। और यही क्यू अपान ए को क्या कहते हैं, पृष्ठ घनत्व कहते हैं। और पृष्ठ घनत्व को किससे दिखाएंगे, सिग्मा से दिखाएंगे। उम्मीद है इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। और पृष्ठ घनत्व को किससे दिखाते हैं, तो सिग्मा से इसे प्रदर्शित भी किया जाता है, ठीक। तो अभी आप लोग क्या जानें, आवेश का पृष्ठ घनत्व कैसे ज्ञात किया जाता है, ठीक है। लेकिन अभी चित्र में हम कोई बात नहीं कर रहे हैं। चलिए अब आगे चित्र की बात करते हैं। अभी देखिएगा डायरेक्ट हम लोग क्या करेंगे, जब इसको प्रूविंग करेंगे, जब इसको प्रूफ करेंगे तो प्रूफ प्रूविंग के दौरान हम आपको बताएंगे यहाँ पर कि Q इक्वल सिग्मा ए। तब आप हमसे पूछेंगे सर ये कहाँ से आया, तो हम आपको याद दिलाएंगे आवेश का पृष्ठ घनत्व सिग्मा बराबर क्यू अपान ए। यहाँ से क्या हो जाएगा, क्यू इक्वल क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू ए आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इन बातों को आप याद रखिएगा।
प्रूविंग में सबसे पहले आपको बता दें, मान लेते हैं कोई अनंत विस्तार की एक समान धन आवेशित चालक है। क्या है? माना कि अनंत विस्तार की एक समान धन आवेशित अचालक है, ठीक है, चाहे अचालक समतल सीट मान सकते हैं, ठीक है। और इसके एक तल पर आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना है, ये मान ले रहे हैं कि सिग्मा है। कितना है? सिग्मा है। तो सीट का यह तल आवेश की एक समतल चादर है। काम इसका भी नहीं पड़ेगा, जो ज़रूरी बात है वो आप करने चल रहे हैं कि अनंत विस्तार की, कैसी? अनंत विस्तार की एक समान धन आवेशित, कैसी? धन आवेशित अचालक समतल चादर के निकट, ठीक है, निकट चादर से आर दूरी पर एक बिंदु P है। कितनी दूरी पर? आर दूरी पर। यहाँ देखिए एक बिंदु कित क्या है, P दिखाई दे रहा होगा आपको, थोड़ा छोटा लिखा हुआ है। ये आर दूरी पर यहाँ एक बिंदु P है, ठीक है। और इसी बिंदु P पर क्या करना है, हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ये चीज़ याद रखिएगा आप लोग कि हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहाँ ज्ञात करनी है। ये देखिए यहाँ से आर दूरी पर एक बिंदु कितना है, P है, और इसी बिंदु P पर क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी रहेगी। विद्यार्थियों अब हम लोग इसमें आगे समझेंगे। माना कि चादर के दूसरी तरफ, चादर के दूसरी ओर बिंदु P के सममित P डैश है, जैसे इधर P माने हैं वैसे ही इसकी दूसरी तरफ क्या है, P डैश है। एक तरफ P है और एक तरफ क्या है, P डैश है। इस चीज़ को समझना रहेगा आपको। और ये P डैश है तो इसमें हम क्या बताना चाहते हैं, हम इसके आर पार पूरा एक गासियन पृष्ठ की कल्पना कर रहे हैं कि ये इधर कोई एक गासियन पृष्ठ है, इधर भी, और इधर भी क्या है, कोई एक गासियन पृष्ठ है, इस तरीके से। और इसी पृष्ठ अर्थात बिंदु P पर हमें क्या करनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी रहेगी। हम सिर्फ एक कल्पना मात्र कर लेते हैं कि यहाँ पर भी पृष्ठ है और इधर भी क्या है, कोई एक पृष्ठ है। विद्यार्थियों यहाँ पर क्षेत्रफल हम कितना मान ले रहे हैं, ए मान ले रहे हैं। क्षेत्रफल को हम क्या लेट करेंगे, ए लेट करेंगे। अब हम देख रहे हैं कि चादर के समीप दोनों ओर सभी बिंदुओं पर वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई वेक्टर का जो परिमाण है वो समान होगा, क्योंकि इधर जितना है परिमाण उधर भी उतना होगा, दोनों तरफ परिमाण कैसा होगा, एक समान होगा, ठीक है। और इनकी दिशा कैसी होगी, दिशा चादर के अभिलंबवत बाहर की ओर होगी, ठीक है। ये देखिए दिशा किधर है, तो बाहर की तरफ अभिलंबवत है। विद्यार्थियों अब क्या इसमें समझना है, हमें ज्ञात करना है कि बेलन के दोनों सिरों से होकर जाने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, इसके लिए फार्मूला हमने आपको पहले भी बताया हुआ है, उसको ज्ञात करना चाहते हैं कि कैसे इसको ज्ञात किया जाएगा, देख लेते हैं थोड़ा सा। आप लोगों को हमने बताया वैद्युत फ्लक्स का एक फार्मूला, ध्यान दीजिएगा, phi E equal surface integral E vector dot D A vector.
यहाँ से और क्या कर सकते हैं, ऐसे ही surface integral E vector dot D A vector. अब आप हमसे प्रश्न करेंगे सर वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला तो phi E equal surface integral E vector dot D A vector होता है, तो आपने इसे क्यों लिखा है? दरअसल एक तो वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला ये हो जाएगा जो इसको लिखा, और दूसरा इसको भी तो लिखना है, दोनों वैद्युत फ्लक्स बराबर ही रहेंगे, तो यहाँ पर भी हमने क्या किया, वही चीज़ लिख दिया। उम्मीद है कि ये बात आपको अब क्लियर हो गई होगी। चलिए अब आगे देख लेते हैं इसमें और कौन सी इसमें इंपॉर्टेंट बात है। इसमें आपको पता है ई वेक्टर और डी ए वेक्टर एक दूसरे के क्या हैं, समांतर है। अगर ये ई वेक्टर और डी ए वेक्टर एक दूसरे के समांतर हैं तो यहाँ और क्या लिख सकते हैं हम, जैसे हम कह दें कि ई वेक्टर तथा डी ए वेक्टर दोनों एक दूसरे के समांतर हैं तो क्या लिख सकते हैं, E vector dot D A vector बराबर ई डी ए, क्या लिख सकते हैं, ई डी ए। उम्मीद है अब आप लोगों को ये बात क्लियर हो गई होगी। तो अगर ये समांतर हैं तो जहाँ E vector dot D A vector लिखा हुआ है वहीं पर ई डी ए लिख सकते हैं। अब आप कहेंगे सर ऐसा लिखने से क्या फ़ायदा है, तो ऐसा इसलिए किया ताकि हम आसानी से यहाँ पर भी वही बात लिख सकें। क्या लिख सकें, ऐसे phi E equal surface integral, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, E vector D A vector plus surface integral E E D A. अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बार ई डी ए और एक बार और लिखा है ई डी ए, दोनों मिला करके दो बार हो जाएगा। ठीक है, तो इसको दो बार लिख देंगे और कुछ नहीं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, गॉसियन पृष्ठ के वक्रीय पृष्ठ हो, से होकर जाने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना होता है, शून्य है। ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखो तो हर पृष्ठ पर ई वेक्टर और डी ए वेक्टर परस्पर क्या हैं, अभिलंबवत हैं, और अभिलंबवत हैं तो यहाँ पर इसको डायरेक्टली हम क्या लिख सकते हैं, जैसे ये लिखा हुआ है इसको हम सीधा ऐसे न लिख करके चाहे तो इसको हटा दें, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। अगले स्टेप पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू ई ए लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं इसे, यहाँ पर कोई विशेष फ़र्क पड़ने वाला तब नहीं रहेगा। यही बात इसमें समझना हमारे लिए क्या है, ज़रूरी है। और ये चीज़ तब करेंगे जैसे हम यहाँ पर लिखे हैं E D A, E D A दो बार लिखा है, तो ई डी ए को आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, ई डी ए को लिखने के लिए यहाँ पर जैसे लिखा है ई डी ए तो इसे आप ई ई ए लिख सकते हैं या ई डी ए लिख सकते हैं। यहाँ पर कुछ ना लिखें आप, सीधा क्या लिख लें, ई ए लिख लें, ई ए लिख लें, मिला के कितनी बार हो जाएगा, टू ई ए हो जाएगा। अब ये बात क्लियर हो गई आप लोगों को। अब आगे देख लेते हैं इसमें।
चलिए अब इतनी बात तो क्लियर हो गई, लेकिन गास की प्रमेय क्या होती है, गास की प्रमेय भी समझना है। अभी आप एक बार इसको डिटेल कर लीजिए, फिर उसके बाद एकदम आसान भाषा में केवल दो ही शब्द में इसका आंसर आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है, कोई कठिनाई इसमें नहीं होगी आप लोगों को। गास की प्रमेय बताइए क्या होती है। गास की प्रमेय होती है phi E equal Q upon epsilon naught. चलिए गास की प्रमेय को भी देख लेते हैं हम लोग इसमें मिटाने के लिए। अभी तक हमने क्या किया, अभी तक सिर्फ इतना बताया phi E equal surface integral E vector dot D A vector होता है। और ये आ कहाँ से रहा है तो आप लोग आसानी से देख पा रहे हो कि ये फार्मूला होता है वैद्युत फ्लक्स का। एक तरफ का ये, एक तरफ के पृष्ठ का ये वैद्युत फ्लक्स हुआ और इधर के पृष्ठ का वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, phi E equal surface integral E vector dot D A vector. यहाँ से ये भी ज्ञात हो गया। अब इसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, हम बता रहे हैं E vector dot D A vector की जगह ई डी ए लिखा जा सकता है, या आप चाहें तो इसमें पूरे की जगह क्या लिख लें, ई ए लिखें, यहाँ भी ई ए लिखें, मिला के क्या हुआ E A E A two E A, यहाँ से ये ज्ञात हो गया। परंतु गास की प्रमेय देखिए क्या कहती है, ये तो फाई ई बराबर था, गॉस की प्रमेय क्या होती है, गॉस की प्रमेय कहती है phi E equal Q upon epsilon naught. अब यहाँ हम क्या प्रूफ करना चाहते हैं, आखिर ये आ क्या गया। अब आप लोग देखिए यहाँ पर क्या फार्मूला आ गया। गास की प्रमेय कहती है कि phi E equal Q upon epsilon naught, और अगर आपको जरा सा भी याद आ रहा हो तो हमने बताया था अभी आवेश के पृष्ठ घनत्व का फार्मूला, और आवेश के पृष्ठ घनत्व का फार्मूला क्या आया था, sigma equal Q by A, याद आ रहा है। यहाँ से देखिए हम लोग जानते हैं कि सिग्मा इक्वल क्या होता है, क्यू बाई ए होता है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप क्यू की वैल्यू निकाल लें, क्यू बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा ए हो जाएगा। और जब ये सिग्मा ए हो जाएगा तो अगले स्टेप पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से क्यू की जगह लिख लेंगे सिग्मा ए, और अपान में क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन not आ जाएगा। ये जो पिछला आया था इसे समीकरण एक कहें और ये जो आया है समीकरण दो कहें। और समीकरण एक और दो में अगर देखें तो इसके बाएँ पक्ष आपस में क्या हैं, बराबर हैं। यहाँ भी बायां पक्ष फाई ई है और यहाँ भी बायां पक्ष क्या है, फाई ई है। इस तरीके से आसानी से हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर कि समीकरण एक और दो के बाएँ पक्ष आपस में बराबर है, इसलिए इनके दाएँ पक्ष भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। और जब बराबर का नाम लेंगे ना तभी ये प्रूफ हो जाएगा। जब आपको पता चल जाएगा किसको बराबर करना है तो आप इसे प्रूफ कर ले जाएंगे आसानी से। प्रूफ करने का तरीका क्या है वो देख लीजिए आप लोग।
प्रूविंग के लिए क्या करना है, हम लिखेंगे phi E equal, phi equal क्या लिख सकते हैं, तो फाई ई इक्वल हम लिख सकते हैं टू, फाई ई लिखने की आवश्यकता नहीं, आप चाहें तो इसको लिख लें direct two E A equal sigma A upon में क्या लिखेंगे, एप्सिलॉन not लिख लें। यहाँ पर अगर आप देखें तो ए से ए क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो बचा क्या two E equal sigma upon epsilon naught. अगले स्टेप पर आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, तो इसको जब हल करेंगे तो आ जाएगा E equal sigma upon two epsilon naught, और यहीं से क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा। तो आपसे एग्जाम में पूछेगा अनंत विस्तार के समतल आवेशित अचालक तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, तब आप क्या करेंगे, इसी को ज्ञात करेंगे। इस तरीके से ये काफ़ी आसान होता है। आपको एक बार मैं दोबारा फिर से समझाने का प्रयास करता हूँ। आपको मैंने बताया यहाँ पर एक क्या है कि समतल चादर है और इस चादर के देखिए बीचों बीच एक काल्पनिक पृष्ठ को हमने केवल परिकल्पना किया है, और जिसमें क्या है कि यहाँ पर एक क्षेत्रफल अवयव डी ए है और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वेक्टर है, और ये दोनों परस्पर एक दूसरे के समांतर हैं। और अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक बिंदु हमने क्या लेट किया है, पी लेट किया है, क्या है पी, और इधर क्या है पी डैश है, और यहीं पर क्या करना है हमें, वैद्युत फ्लक्स की गणना करना है, तभी हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ज्ञात कर पाएंगे। तो हम जानते हैं वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला होता है phi E equal surface integral E vector dot D A vector. ये तो एक तरफ का हुआ, फिर से समझा रहे हैं दोबारा, और दूसरी तरफ का क्या हो जाएगा, surface integral E vector dot D A vector. और यहाँ से इन दोनों को जोड़ा जा सकता है, परंतु हम लोग क्या करेंगे, इसकी जगह डायरेक्ट लिख देंगे E A plus E A. यहाँ से क्या हो जाएगा, ये phi E equal to E A, ये हो गया आपका समीकरण एक। और समीकरण दो के लिए क्या करेंगे, लिखेंगे परंतु गास की प्रमेय से। तो जब गॉस की प्रमेय आप लिखेंगे तो लिखेंगे गॉस की प्रमेय से, और गॉस की प्रमेय क्या कहती है, तो फाई ई इक्वल लिखेंगे आप क्या, क्यू अपान एप्सिलॉन not. और यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से अगर आप ज्ञात करना चाहेंगे तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए रेखीय पृष्ठ घनत्व के बारे में। पृष्ठ घनत्व सिग्मा बराबर क्यू अपान ए। यहाँ से अगर आप क्यू निकालना चाहेंगे तो क्यू बराबर क्या आ जाएगा, सिग्मा ए आ जाएगा। तो अगले स्टेप पर क्या करेंगे, इसमें ध्यान से देखिए, जगह ही नहीं बचा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिखेंगे फाई ई इक्वल क्या हो जाएगा, ये epsilon sigma A upon epsilon naught, ये समीकरण दो हो जाएगा। ठीक, अब ये समीकरण एक आया और समीकरण दो आया, तब क्या लिखेंगे हम, अब हम लिखेंगे समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से from first and second equation. तो क्या हो जाएगा, समीकरण एक और दो में हम देखते हैं कि बायां पक्ष आपस में क्या है, बराबर है, तो इसके दाएं पक्ष भी क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे। तो दाएं पक्ष को जब बराबर दिखाने की बात आएगी तो विद्यार्थियों यहाँ देखिए ये क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा हुआ टू ई ए। ये समीकरण एक का दायां पक्ष लिखा। समीकरण दो का दायां पक्ष क्या है, सिग्मा ए अपान में क्या है, एप्सिलॉन not. यहाँ से ए से ए क्या हो गया, कट गया, और ए से ए जब कट गया तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब तो कुछ बचा ही नहीं। अब आप क्या करें, ई बराबर लिखें sigma upon two epsilon naught. क्या लिखेंगे, sigma upon two epsilon naught. अब बताइए आपको समझ में आया प्रूविंग, क्या कठिन है वो भी बता दीजिए, इसमें क्या नहीं आ रहा है आप लोगों को। बस ज़रूरत है तो आपको थोड़ा सा ध्यान देने की, अगर आप ध्यान देते रहें तो एक एक बात की प्रूविंग हो जाएगी, कुछ है नहीं। पहली हेडिंग क्या है, अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए जब हम लोग व्यंजक प्राप्त करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले एक समतल चादर बनाएंगे और इसको इसके बीचों बीच क्या करेंगे, इसमें एक काल्पनिक पृष्ठ की परिकल्पना करेंगे। और काल्पनिक पृष्ठ की जब हम लोग परिकल्पना करेंगे तो इसके एक पृष्ठ पर देख लीजिए, यहाँ पर एक क्षेत्रफल अवयव डी ए माने हैं और यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमने सपोज किया है कि ई वेक्टर है, और ई वेक्टर और डी ए वेक्टर दोनों एक दूसरे के क्या हैं, अभिलंबवत हैं। यहाँ पर अभिलंबवत हैं और यही जो प्रक्रिया यहाँ अप्लाई हो रही वही प्रक्रिया यहाँ अप्लाई हो रही है। यहाँ पर अब हम लोग कहेंगे कि बिंदु P पर वैद्युत फ्लक्स, अब वैद्युत फ्लक्स की जब गणना करेंगे तो आप क्या लिखेंगे, लिखेंगे phi E equal surface integral E vector dot D A vector. जो बात वहाँ लिखेंगे वही प्लस करके वही बात यहाँ भी लिखनी पड़ेगी, तो दोनों को ऐड कर देंगे तो आ जाएगा phi E equal to E A. समीकरण एक बना लीजिए, फिर आप लिखिए गास की प्रमेय से, और गास की प्रमेय क्या कहती है, phi E equal Q upon epsilon naught. और वहाँ क्यू की जगह पर रेखी आपने देखा था कि आवेश का पृष्ठ घनत्व आया था, और आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या आया था वो आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा था, sigma equal Q upon A और क्यू बराबर सिग्मा ए आया है। तो जहाँ पर क्यू है वहाँ पर इसको रख दिया उसमें, वहाँ से समीकरण दो बना था और समीकरण एक और दो को हमने क्या कर लिया, बराबर दिखाया। बराबर जब दिखाया तो बायां पक्ष आपस में बराबर था तो हमने दाएं पक्ष को भी बराबर दिखाया, और जब दाएं पक्ष को बराबर दिखाया तो ए से ए कटा और ई बराबर क्या हो गया, यही टू नीचे आ गया, और इस तरीके से क्या हो जाता है, प्रूफ हो जाता है। अब बताइए आप लोग क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। तो ये थी अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक। अब हम लोग आगे पढ़ने चल रहे हैं इसमें अगली टॉपिक।
टॉपिक यही रहेगा, चैप्टर का नाम यही रहेगा, सिर्फ क्या हेडिंग बदलेगी, आवेशित चालक के ठीक बाहर। क्या लिखेंगे? आवेशित चालक के ठीक बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये आपकी हेडिंग हो गई। ठीक।